कारखाने छोटे मोटे थे, सारे बंद हो गए।
आपको कमी क्या लगती है राहुल गांधी में? क्या कमी है उसकी पार्टी में, क्या कमी?
ज़्यादातर टॉपिक्स जैसे मंदिर वंदिर पे ही ज़्यादा फोकस करा है, जॉब वगैरह के लिए नहीं करा।
नमस्कार, मैं आशीष और आप सभी का स्वागत है HCN News में। चुनावी बिगुल बज चुका है, जी हाँ, चुनावी बिगुल बज चुका है और देश में चुनावी माहौल आ चुका है। और इस चुनावी मौसम में जैसा कि बात करें मौसमों की, तो जब सर्दी आती है तो सर्दियां पड़ती है, गर्मी आती है तो गर्मी पड़ती है, बारिश के मौसम में बारिश पड़ती है और साथ ही साथ बात करें पतझड़ में तो सूखा पड़ता है। लेकिन इस चुनावी मौसम में सिर्फ और सिर्फ चुनावी प्रचार बढ़ता है। जी हाँ, चुनावी प्रचार जोरों शोरों पर है। हर पार्टी के हर कार्यकर्ता, हर सदस्य एड़ी चोटी का जोर लगा रहे हैं अपनी पार्टी को सक्षम दिखाने के लिए। और इसी के चलते कांग्रेस ने इसी सक्षमता को दिखाने के लिए अभी नया नया मैनिफेस्टो लॉन्च किया है और उस मैनिफेस्टो में उसने कई सारे वादे किए हैं और वो पांच वादे, वो ये वादे हैं जो जनता से हम जानेंगे कि क्या वो जनता इस वादों को मानेगी, क्या जनता के लिए ये वादे ये जो कांग्रेस ने किए हैं वो सही मायने में साबित होंगे कि नहीं। आइए जानते हैं हम जनता से। मैं आपसे जानना चाहता हूं कि जो कांग्रेस ने अभी नया मैनिफेस्टो लॉन्च किया है तो वो किस हद तक आपको सही लग रहा है? वो कह रहा है कि वो 22 लाख रोजगार देगा, मनरेगा में जो 100 दिन की वो दिन थे काम करने के वो 150 हो गए हैं, उसने बहुत सारी चीजें कही हैं, तो क्या लगता है आपको?
वो कर सकता है, मैं तो कांग्रेस के सपोर्टर हैं तो मुझे लग रहा है कि कर सकता है।
आप कांग्रेस को सपोर्ट करते हैं किस, तो आप मोदी के सपोर्टर नहीं हैं, ऐसा क्यों? क्या मतलब मोदी के
मोदी ने ज़्यादातर टॉपिक्स जैसे मंदिर वंदिर पे ही ज़्यादा फोकस करा है, जॉब वगैरह के लिए नहीं करा।
जॉब वगैरह के लिए नहीं करा, यानी युवाओं को अभी तक मोदी ने कोई कुछ ऐसा खास ऑफर नहीं दिया है?
नहीं, मुझे नहीं लगता।
अच्छा, किस हद तक आपको सही लगता है जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्विटर हैंडल पर अपने नाम के आगे चौकीदार लगा लिया है?
यार अब तो सब ये ट्रेंड सा बन गया है, कुछ इससे फर्क पड़ रहा है किसी को? कुछ नहीं पड़ रहा, मुझे नहीं लगता ये कुछ इफेक्ट करेगा।
तो ये क्या लगता है आपको कि उन्होंने जो नाम चौकीदार लगाया वो एडवर्टाइजमेंट है कि या फिर सिर्फ एक कहते हैं ना कि अपना शो करना कि मैं चौकीदार हूं, मैं सामने वाले की बात
पब्लिक रिलेशन है, थोड़ा सा एडवर्टाइज हो गया उनकी पार्टी, बस और कुछ नहीं है।
इस बार किसकी सरकार?
मोदी सरकार है।
मोदी सरकार क्यों? मोदी है तो मुमकिन है, ये बात आप कहना चाहते हैं?
बिल्कुल, मोदी है तो मुमकिन है।
लेकिन अभी अभी थोड़े दिन पहले कांग्रेस ने अपना मैनिफेस्टो दिया है जिसमें उन्होंने पांच बड़े वायदे किए हैं, तो क्या आप उसके उस वायदे से खुश नहीं है कि वो पूरा करने आएगा? नहीं?
मैनिफेस्टो 2005 से 14 तक 10 साल लगातार दिया था, कभी पूरा नहीं हुआ। अब
लेकिन वो इस साल राहुल गांधी लेके आए, राहुल गांधी कहना है कि वो अपने हर वादे को पूरा करेंगे।
पिछली बार बस नहीं ले लेकर आए, कर लेंगे तो अच्छी बात है।
अच्छी बात।
वोट तो मोदी को।
आपको कमी क्या लगती है राहुल गांधी में? क्या कमी है उसकी पार्टी में, क्या कमी है?
राहुल गांधी में कमी क्या, अभी आए नहीं है कभी पार्टी, कभी सत्ता में आए नहीं है, तो कमी स्पेशल तो कोई बता नहीं सकते हैं, लेकिन मोदी में खासियत बहुत है।
खासियत बहुत है, जरा बताइए खासियत क्या खासियत है?
खासियत सेना अच्छे से है, सारी मूवमेंट अच्छे से कर रही है, अच्छे से चल रही है और सारी चीज़ें अच्छी हैं, देश की सुरक्षा भी अच्छे से चल रही है, और जो हमारा सारी चीज़ें हैं, एक साफ गोई जो कहते हैं ना, वो चल रही हैं।
कि अभी पाँच साल मोदी जी को और देने चाहिए।
पाँच साल मोदी जी को और देना चाहिए। सर आपसे जानना चाहूंगा, अब की बार किसकी सरकार?
मोदी सरकार।
मोदी सरकार। सर बताइए जरा क्यों ऐसा?
सर वो देश को बढ़ाने में उनका बहुत बड़ा हाथ है। अगर वो देश को बढ़ाना चाहते हैं, अगर वो दोबारा आ गए तो देश कहीं और जाएगा, इसमें कोई शक नहीं है।
किसको वोट देंगे इस बार आप?
मैं तो कांग्रेस के दूंगा जी। जितने भी है उद्योगपति के लिए इन्होंने आगे काम करा है मोदी जी ने, और गरीबों के ऊपर ध्यान नहीं है, क्योंकि जितने कारखाने छोटे मोटे थे सारे बंद हो गए।
मोदी जी ने,
जो गरीब मजदूर गांव से काम करने के लिए आया था वो बेरोजगार होकर घर चले गए, उनको घर की परेशानी बढ़ा। मोदी जी ये काम करा।
अभी के लिए फिलहाल इतना ही। ये थी हमारी देश की जनता की राय। आशीष झा, HCN News.